हेलो दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल पजल मेनिया बितंकुर में है 10 सेप्टमबर में IBPS RRB PO मेंस का एक्जाम है और काफी सारे स्टूडेंस हैं जो RRB PO मेंस देने वाले हैं और कुछ स्टूडेंस के कमेंट भी आए कि 10 सेप्टमबर में IBPS RRB PO का मेंस एक्जाम कितनी सिप्ट में कंड़क्ट होगा तो IBPS RRB PO मेंस का एक्जाम सिर्फ एक ही सिप्ट में है मौर्नेंग की सिप्ट सुबह साड़े साथ बजे रिपोर्टिंग टाइम है अब 9 सेप्टमबर में NIACLEO का प्री एक्जाम है और 10 सेप्टमबर में RRB PO मेंस का एक्जाम है और काफी सारे स्टूडेंस हैं जिनका ये दोनों एक्जाम है और कमेंट्स भी देखने को मिले किसी का NIA CLAO का सेंटर दूर है तो किसी का RRB P.O. मेंस का एक्जाम सेंटर दूर है देखो दोस्तो अगर आपके दोनों एक्जाम के बीच में परियाफ्ट समय है फिर आप दोनों एक्जाम दीजे अगर आपको लगता है कि NIA CLAO PRE और RRB P.O. मेंस के बीच में परियाफ्ट समय नहीं है तो आपके लिए RRB P.O. मेंस का एक्जाम बहुत इंपोर्टन्ट है क्योंकि आप एक एक्जाम क्लियर करके आए हो बाकी आपका डिसीजन और कमेंट में आप जरू बताएं किसका किसका NIA CLAO PRE और RRB P.O. मेंस दोनों एक्जाम है और आपका RRB P.O. मेंस का सेंटर कहा है मिलते हैं फिनेस वीडियो में जब तक के धन्यवाद